सात हज़ार साल पुराने इमॉर्टल बीइंग्स, एक पावरफुल स्पीडस्टर और थैनोस के कजिन्स। The Eternals बहुत ही ज़बरदस्त मूवी होने वाली है। Avengers एंड गेम में जो भी कुछ हुआ वो सब कुछ इस मूवी के इवेंट्स के आगे कुछ भी नहीं है। तो रिसेंटली हमारे आगे The Eternals movie के फुटेज अचानक से आ गए और कुछ दिन पहले हमें पता चला कि इसमें कुछ इंडियन एक्टर्स भी दिखने वाले हैं। पर असली सवाल हम फैंस के मन में जो है वो ये है कि Eternals है कौन? अगर Marvel कह रहा है कि ये सात हज़ार साल पहले से अर्थ पर रह रहे हैं और इनके पास कॉस्मिक लेवल Superpowers है, तो ये New York battle, battle of Sokovia और बैटल ऑफ वकांडा जैसी बड़ी फाइट्स के टाइम Avengers के साथ क्यों नहीं थे? इन सब के भी ऊपर अगर अभी ये डेविएंट्स के खिलाफ लड़ने आएंगे तो थैनोस भी तो डेविएंट था, उससे लड़ने Eternals क्यों नहीं आए? तो गाइस मैं हूं Aman सिन्हा और आज हम बात करने जा रहे हैं The Eternals movie के बारे में कि Eternals कौन है और उनका Marvel Cinematic Universe में क्या रोल होने वाला है। तो स्पॉयलर्स का ध्यान रखते हुए चलिए शुरू करते हैं। तो कहानी शुरू से शुरू करते हैं। Marvel Comics के हिसाब से Eternals को बनाया है सेलेस्टियल्स ने और सेलेस्टियल्स Marvel Cinematic Universe में हमें टाइम टाइम पर दिखते आए हैं। जैसे ईसॉन the searcher को हमने पावर स्टोन यूज करते हुए देखा था Guardians of the Galaxy movie में। वहीं पर नोवेयर जिसके अंदर कलेक्टर माइनिंग करता है वो भी एक सेलेस्टियल का सर है और Guardians of the Galaxy volume two में दिखने वाला ईगो the living planet भी एक सेलेस्टियल था। सेलेस्टियल और उनके बनाए हुए Eternals कुछ बड़े एसगार्डियन से भी पहले के बीइंग्स हैं। एग्जाम्पल के तौर पर ओडिन की एज ऑलमोस्ट 5000 साल मानी जाती है, जबकि एमसीयू में Eternals 7000 साल से एग्जिस्ट करते आए हैं और सेलेस्टियल्स तो million years old elder beings जैसे ग्रैंड मास्टर और कलेक्टर से भी पहले के बीइंग्स हैं। तो सीधी भाषा में कहें तो सेलेस्टियल्स ने ह्यूमन डीएनए पर एक्सपेरिमेंट किया, जिसके सक्सेस से बने Eternals एक ऐसे बीइंग्स जो कि दिखते हैं इंसानों जैसे पर हैं बहुत पावरफुल और इमॉर्टल भी। पर कुछ एक्सपेरिमेंट के फेल होने से बने डिविएंट्स जिनके अनस्टेबल डीएनए की वजह से इनका अपीयरेंस इंसानों से बहुत अलग हो गया और ये इमॉर्टल भी नहीं है। तो डिविएंट्स क्योंकि इंसानों से अलग दिख रहे थे इसीलिए वो इंसानों के बीच ना रहकर छुप कर रहने लगे, जबकि Eternals इंसानों के बीच ही रहते हैं पर उनके बारे में कोई कुछ नहीं जानता। तो Eternals की हिस्ट्री क्या है? The Eternals movie के ऑफिशियल प्लॉट में लिखा हुआ है कि Avengers एंड गेम के बाद कुछ ऐसा होगा जो कि 7000 साल से छुपे हुए Eternals को बाहर लेकर आएगा ह्यूमैनिटी को डिविएंट से बचाने के लिए। Marvel Studios कह तो रहा है कि Eternals 7000 साल से अर्थ पर हैं, पर कॉमिक्स में सेलेस्टियल्स 10 लाख साल पहले अर्थ पर आए और उन्होंने Eternals और डिविएंट्स को बनाया, जिसके कुछ समय बाद Eternals क्रोनोस और यूरेनोस के बीच सिविल वॉर शुरू हुआ। क्रोनोस ने यूरेनोस को हरा दिया और यूरेनोस चला गया यूरेनस पे, जिन्हें बाद में कहा गया यूरेनियन Eternals. यूरेनस के लोग जब अर्थ पर अटैक करने वापस आ रहे थे तब उनका सामना हुआ कुछ क्री सोल्जर्स से, जो कि उन्हें पकड़ कर ले गए सैटर्न के मून टाइटन पर और वहां उन्होंने उन पर एक्सपेरिमेंट किया वहाँ से निकल कर आए टाइटेनियन Eternals. इसी बीच अर्थ पर क्रोनोस जब कॉस्मिक एनर्जी पर एक्सपेरिमेंट कर रहा था तब एक बहुत बड़ा धमाका हुआ, जिससे Eternals को उनकी ज़बरदस्त कॉस्मिक Powers तो मिली, पर क्रोनोस उस प्रोसेस में एक इमैटीरियल स्टेट में चला गया और Eternals को ज़रूरत पड़ी एक नए लीडर की। तब क्रोनोस के दो बेटों में से एक को अर्थ के Eternals का लीडर चुना गया, जो कि था ज्यूरास, जबकि दूसरा बेटा अलारस कोई सिविल वॉर ना हो इसके लिए वहां से चला गया टाइटन पर और मिला सुईसान से, जहां उसके दो बेटे हुए स्टार फॉक्स और थैनोस। तो टेक्निकली थैनोस और अर्थ के Eternals कजिन हैं और थैनोस बस दिखता डेविएंट जैसा है, पर अपने पिता की साइड से बिलोंग करता है Eternals को ही। और यही रीज़न है कि थैनोस थॉर जैसे पावरफुल एसगार्डियन को Avengers इन्फिनिटी वॉर और एंड गेम में टक्कर दे पाया। अब मॉडर्न एज यानी आज के Eternals की बात करें, जिनके बारे में ही हमें आने वाली मूवी में बताया जाएगा, तो Eternals अर्थ पर इंसानों के बीच रह तो रहे थे, पर किसी को उनके बारे में पता नहीं था। हालांकि जब कॉमिक्स में सेलेस्टियल्स वापस आए ह्यूमैनिटी को जज करने, तब डिविएंट्स भी बाहर निकल कर आए और उन्होंने सेलेस्टियल्स पर अटैक कर दिया, जिसकी वजह से Eternals और डेविएंट्स के बीच लड़ाई शुरू हुई और Eternals को पब्लिकली इंसानों के बीच अपनी सच्चाई बतानी पड़ी। तो The Eternals में हमें कौन कौन से एक्टर्स किस रोल में दिखेंगे? तो मॉडर्न एज कॉमिक्स में हमें गिने चुने Eternals ही दिखाए गए और मूवी में भी ऐसा ही कुछ होगा। यहाँ डॉन ली हैं गिलगमेश द फॉरगॉटन वन के रोल में, जो कि बहुत पावरफुल होने के साथ साथ अर्थ हिस्ट्री के ऑलमोस्ट सारे hand to hand combat moves जानता है। सलमा हायक प्ले कर रही हैं एजैक का रोल, जो कि अकेली एटर्नल है जिसका कॉन्टैक्ट सेलेस्टियल्स के साथ है। कॉमिक्स में ये कैरेक्टर एक लड़का होता है। एंजेलिना जोले थीना के रोल में है। थीना बहुत ही ज़बरदस्त एटर्नल वॉरियर है, जो कि अपनी कॉस्मिक एनर्जी से कोई भी वेपन फॉर्म कर सकती है। रिचर्ड मैडन इकारिस के रोल में है। इकारिस Eternals का टैक्टिकल लीडर है, जो कि ऑलमोस्ट सुपरमैन जैसी Powers होल्ड करता है, जैसे उड़ना, आंखों से एनर्जी बीम्स छोड़ना और super human strength. Kumail Nanjiani Kingo के रोल में होंगे, एक एटर्नल जो कि बहुत ही पॉपुलर बॉलीवुड स्टार भी है, पर इसके साथ साथ वो अपने हाथों से कॉस्मिक एनर्जी भी छोड़ सकता है। लॉरेन रिडलॉफ एक डेफ एक्ट्रेस हैं जो कि स्पीडस्टर मकारी के रोल में हमें दिखेंगी और उनका कैरेक्टर भी डेफ होगा। मक्कारी एक पावरफुल स्पीडस्टर है जो कि प्लेनेट टू प्लेनेट बहुत स्पीड में मूव कर सकती है। ब्रायन टायरी हेनरी फेस्टोस के रोल में हमें दिखेंगे। ये एटर्नल एक इंटेलिजेंट कॉस्मिक पावर इन्वेंटर है जो कि ह्यूमैनिटी की हेल्प कर रहा है टेक्नोलॉजी को प्रोग्रेस करने में। गेमा चैन हमें सरसी के रोल में दिखेंगी, एक एटर्नल जिसे ह्यूमन काइंड से प्यार है और वो मैटर को मैनिपुलेट कर सकती है। लिया मैक्यू हमें स्प्राइट के रोल में दिखेंगी, एक एटर्नल जो कि बच्चे जैसा दिखता तो है पर वो बच्चा है नहीं। किट हैरिंगटन हमें दिखेंगे ब्लैक नाइट के रोल में, एक ह्यूमन वॉरियर जो कि पावरफुल मिस्टिकल सोर्ड रखता है। इन सब के अलावा हमें हाल ही में पता चला है कि इंडियन एक्टर हरीश पटेल भी इस मूवी में है।
Eternals के ओरिजिन कॉमिक्स में उनका सामना थॉर और ओडिन से भी हो चुका है, जहां बाद में ये सभी मिलकर डिस्ट्रॉयर को यूज़ करते हैं अपने दुश्मन के खिलाफ। और जहां तक मुझे पता है डिस्ट्रॉयर अभी अर्थ पर ही है, जो कि लास्ट टाइम शील्ड के पास देखा गया था और उसी से कोल्सन के वेपन को बनाया गया था। तो मान लेते हैं कि थॉर और ओडिन इस मूवी में नहीं भी दिखेंगे, पर हम उम्मीद कर सकते हैं कि हाँ डिस्ट्रॉयर हमें दिख सकता है, वो भी कुछ छोटे मोटे ऑसम कैमियोज के साथ। अब बात करते हैं Eternals को लेकर चल रहे प्रॉब्लम की। बेसिकली कई सारी Hollywood Movies के प्रोडक्शन में इस बात का ध्यान रखा जाता है कि इन Movies को चाइनीज़ मार्केट में आराम से उतारा जा सके, और कई प्रोजेक्ट्स में इस बात का ध्यान रखा जाता है कि कुछ ईस्टर्न इन्फ्लुएंस दिखाया जाए ताकि चाइनीज़ ऑडियंस तक ये मूवी ज़्यादा से ज़्यादा पहुंचे। Shang-Chi and the Legend of Ten Rings और Eternals को लेकर Marvel Studios को बहुत बड़ी उम्मीद थी कि ये Movies चाइनीज़ मार्केट में बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगी, पर रिसेंटली एक चाइनीज़ स्टेट मीडिया की रिपोर्ट में इन दोनों Movies का नाम इंक्लूड किया ही नहीं गया, जिसने इन रूमर्स को उठाया कि ये दोनों Movies चाइना में रिलीज ही नहीं हो पाएंगी। इसका कारण माना जा रहा है कि Eternals की डायरेक्टर ऑस्कर विनिंग क्लो ज़ाओ को चाइना ने पर्सोना नॉन ग्राटा घोषित कर दिया है, जिसका मतलब उनकी डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी अब वहाँ नहीं रही। और ये सब हो रहा है सिर्फ और सिर्फ चाइनीज ट्रोलर्स की वजह से, जिन्होंने क्लो ज़ाओ और शैंगची का रोल प्ले कर रहे एक्टर सीमू लियू को लगातार ट्रोल किया। क्लो ज़ाओ को ट्रोल किया जा रहा है उनके चाइना को लेकर क्रिटिसिज्म की वजह से, जबकि सीमू लियू को सिर्फ उनके लुक्स के लिए ट्रोल किया जा रहा है। ये बहुत सोचने वाली बात है कि एक कंट्री में ट्रोलर्स को इतनी पावर गवर्नमेंट कैसे दे सकती है कि किसी भी मूवी को वहाँ रिलीज ही ना होने दिया जाए। तो गाइस ये थी वीडियो The Eternals के बारे में। Eternals Marvel Studios के लिए रिस्क है या आने वाले फेजेस के लिए एक बड़ा नाम, ये तो हमें वक्त ही बताएगा। पर फिर भी अगर उससे कोई डिटेल मिस हो गई हो या आपको कोई नया फैक्ट इस वीडियो से रिलेटेड, तो प्लीज़ हमें कमेंट पर ज़रूर बताएं या हमारे सोशल मीडिया हैंडल पर हमारे साथ शेयर करें। हम हर जगह हैं। तो गाइस अगर आप Superheroes की Powers, उनके ज़बरदस्त मोमेंट्स या उनकी फाइट के बारे में टॉप 10 लिस्ट देखना चाहते हैं तो मैं आपको हमारी टॉप 10 प्लेलिस्ट रिकमेंड करूंगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। वैसे कई सारे सुपर कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you guys, this is Aman Sinha and you are super super. Peace.